नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम भारत की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली टॉप 25 फिल्मों के बारे में जानकारी देने वाले हैं। उम्मीद यही है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा, तो लाइक का बटन दबा दो। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। Number 25 happy new year. Happy new year एक एक्शन कॉमेडी फिल्म थी जिसे 24 अक्टूबर 2014 को रिलीज किया गया था। इसमें हमें शाहरुख खान, दीपिका पादुकोण, अभिषेक बच्चन, सोनू सूद और बोमन ईरानी मेन लीड में दिखाई दिए थे। इसे 150 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से तीन सौ सत्तानवे करोड़ की कमाई करी थी। और दोस्तों कलेक्शन के हिसाब से ये एक हिट फिल्म साबित हुई थी। नंबर 24 प्रेम रतन धन पायो। प्रेम रतन धन पायो एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म थी जिसे 12 नवंबर 2015 को रिलीज किया गया था। इसमें हमें सलमान खान और सोनम कपूर मेन लीड में नजर आई थी। इसे 90 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से 406 करोड़ की जबरदस्त कमाई करी थी। और दोस्तों कलेक्शन के हिसाब से ये एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी। Number 23 three idiot. Three idiot एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म थी जिसे 25 दिसंबर 2009 को रिलीज किया गया था। इसमें हमें आमिर खान, आर माधवन, शरमन जोशी, करीना कपूर और बोमन ईरानी मेन लीड में नजर आए थे। इसे 55 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से 400 करोड़ की जबरदस्त कमाई करी थी। और दोस्तों कलेक्शन के हिसाब से ये एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। Number 22 Chennai express. Chennai express एक एक्शन कॉमेडी फिल्म थी जिसे 9 अगस्त 2013 को रिलीज किया गया था। इसमें हमें शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण मेन लीड में नजर आई थी। इसे 70 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से 423 करोड़ की कमाई करी थी। और दोस्तों कलेक्शन के हिसाब से ये एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी। नंबर 21 ब्रह्मास्त्रा। ब्रह्मास्त्रा एक फैंटेसी एक्शन फिल्म थी जिसे 9 सितंबर 2022 को रिलीज किया गया था। इसमें हमें रणबीर कपूर, आलिया भट्ट, अमिताभ बच्चन, नागार्जुन और मौनी रॉय मेन लीड में नजर आई थी। इसे 350 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से 431 करोड़ की कमाई करी थी और कलेक्शन के हिसाब से ये एक हिट फिल्म साबित हुई थी। नंबर 20 साहो। साहो एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी जिसे 30 अगस्त 2019 को रिलीज किया गया था। इसमें हमें प्रभास, श्रद्धा कपूर, चंकी पांडे और जैकी श्रॉफ मेन लीड में दिखाई दिए थे। इसे 350 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से चार सौ उनतालीस करोड़ की कमाई करी थी। और दोस्तों कलेक्शन के हिसाब से ये एक बिलो एवरेज फिल्म साबित हुई थी। नंबर 19 कांतारा। कांतारा एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी जिसे 30 सितंबर 2022 को रिलीज किया गया था। इसमें हमें ऋषभ शेट्टी और किशोर मेन लीड में नजर आए थे। इसे 16 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से 450 करोड़ की जबरदस्त कमाई करी थी। और दोस्तों कलेक्शन के हिसाब से ये एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। नंबर 18 अंधाधुन। अंधाधुन एक black comedy crime thriller film थी जिसे 5 अक्टूबर 2018 को रिलीज किया गया था। इसमें हमें आयुष्मान खुराना, तब्बू और राधिका आप्टे मेन लीड में नजर आई थी। इसे 32 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से चार सौ छप्पन करोड़ की कमाई करी थी और कलेक्शन के हिसाब से ये एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। नंबर 17 वॉर। वॉर एक स्पाई एक्शन थ्रिलर फिल्म थी जिसे 2 अक्टूबर 2019 को रिलीज़ किया गया था। इसमें हमें ऋतिक रोशन, टाइगर श्रॉफ और वाणी कपूर मेन लीड में नज़र आई थी। इसे 150 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से 475 करोड़ की कमाई करी थी। और दोस्तों, कलेक्शन के हिसाब से ये एक ब्लॉकबस्टर फ़िल्म साबित हुई थी। नंबर 16 पोन्नियिन सेल्वन। पोन्नियिन सेल्वन एक हिस्टोरिकल एक्शन ड्रामा फ़िल्म थी, जिसे 30 सितंबर 2022 को रिलीज़ किया गया था। इसमें हमें चियान विक्रम, ऐश्वर्या राय बच्चन, जयम रवि, कार्थी, त्रिशा कृष्णन और प्रकाश राज मेन लीड में नज़र आए थे। इसे 250 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और उसने दुनिया भर से चार करोड़ की कमाई करी थी। और दोस्तों, कलेक्शन के हिसाब से ये एक ब्लॉकबस्टर फ़िल्म साबित हुई थी। नंबर 15 विक्रम। विक्रम एक एक्शन थ्रिलर फ़िल्म थी, जिसे 3 जून 2022 को रिलीज़ किया गया था। इसमें हमें कमल हसन, विजय सेतुपति और फहद फासिल मेन लीड में नज़र आए थे। इसे 120 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से 500 करोड़ की कमाई करी थी। और दोस्तों, कलेक्शन के हिसाब से ये एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फ़िल्म साबित हुई थी। नंबर 14 धूम थ्री। धूम थ्री एक एक्शन थ्रिलर फ़िल्म थी, जिसे 20 दिसंबर 2013 को रिलीज़ किया गया था। इसमें हमें आमिर खान, अभिषेक बच्चन, कैटरीना कैफ और उदय चोपड़ा मेन लीड में नज़र आए थे। इसे 100 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से पाँच सौ छप्पन करोड़ की कमाई करी थी। और दोस्तों, कलेक्शन के हिसाब से ये एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फ़िल्म साबित हुई थी। नंबर थर्टीन टाइगर ज़िंदा है। टाइगर ज़िंदा है एक स्पाई एक्शन थ्रिलर फ़िल्म थी, जिसे 22 दिसंबर 2017 को रिलीज़ किया गया था। इसमें हमें सलमान खान और कैटरीना कैफ मेन लीड में नज़र आई थी। इसे 150 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से पाँच सौ पैंसठ करोड़ की कमाई करी थी। और दोस्तों, कलेक्शन के हिसाब से ये एक ब्लॉकबस्टर फ़िल्म साबित हुई थी। नंबर ट्वेल्व पद्मावत। पद्मावत एक period romantic action drama film थी, जिसे 25 जनवरी 2018 को रिलीज़ किया गया था। इसमें हमें दीपिका पादुकोण, रणवीर सिंह और शाहिद कपूर मेन लीड में नज़र आए थे। इसे 190 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से पाँच सौ इकहत्तर करोड़ की कमाई करी थी। और कलेक्शन के हिसाब से ये एक ब्लॉकबस्टर फ़िल्म साबित हुई थी। नंबर 11 संजू। संजू एक बायोग्राफिकल फ़िल्म थी, जिसे 29 जून 2018 को रिलीज़ किया गया था। इसमें हमें रणबीर कपूर मेन लीड में नज़र आए थे। इसे छियानवे करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से पाँच सौ छियासी करोड़ की कमाई करी थी। और दोस्तों, कलेक्शन के हिसाब से संजू एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फ़िल्म साबित हुई थी। नंबर टेन सुल्तान। सुल्तान एक स्पोर्ट ड्रामा फ़िल्म थी, जिसे 6 जुलाई 2016 को रिलीज़ किया गया था। इसमें हमें सलमान खान और अनुष्का शर्मा मेन लीड में नज़र आई थी। इसे 90 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से 623 करोड़ की कमाई करी थी। और दोस्तों, कलेक्शन के हिसाब से सुल्तान एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फ़िल्म साबित हुई थी। Number nine Baahubali the beginning. Baahubali the beginning एक पीरियड एक्शन ड्रामा फ़िल्म थी, जिसे 10 जुलाई 2015 को रिलीज़ किया गया था। इसमें हमें प्रभास, अनुष्का शेट्टी, राणा दग्गुबाती, तमन्ना भाटिया और राम्या कृष्णा मेन लीड में नज़र आई थी। इसे 180 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से 650 करोड़ की कमाई करी थी। और दोस्तों, कलेक्शन के हिसाब से ये एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। नंबर एट पीके। पीके एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म थी जिसे 19 दिसंबर 2014 को रिलीज किया गया था। इसमें हमें आमिर खान, अनुष्का शर्मा, सुशांत सिंह राजपूत और बोमन ईरानी मेन लीड में नजर आए थे। इसे पचासी करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से सात सौ उनहत्तर करोड़ की कमाई करी थी। और दोस्तों कलेक्शन के हिसाब से ये एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। Number seven Robot 2.0। Robot 2.0 एक साइंस फिक्शन एक्शन फिल्म थी जिसे 29 नवंबर 2018 को रिलीज किया गया था। इसमें हमें रजनीकांत, अक्षय कुमार और एमी जैक्सन मेन लीड में नजर आई थी। इसे 540 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से 625 से 800 करोड़ की कमाई करी थी और कलेक्शन के हिसाब से ये एक एवरेज फिल्म साबित हुई थी। Number six Secret Superstar. Secret Superstar एक म्यूजिकल ड्रामा फिल्म थी जिसे 19 अक्टूबर 2017 को रिलीज किया गया था। इसमें हमें आमिर खान और जायरा वसीम मेन लीड में नजर आई थी। इसे 25 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से 977 करोड़ की कमाई करी थी। और दोस्तों कलेक्शन के हिसाब से ये एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी। नंबर फाइव बजरंगी भाईजान। बजरंगी भाईजान एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म थी जिसे 17 जुलाई 2015 को रिलीज किया गया था। इसमें हमें सलमान खान, करीना कपूर और नवाजुद्दीन सिद्दीकी मेन लीड में नजर आए थे। इसे 90 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से नौ सौ उनहत्तर करोड़ की कमाई करी थी और कलेक्शन के हिसाब से ये एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। Number four triple R. Triple R एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी जिसे 25 मार्च 2022 को रिलीज किया गया था। इसमें हमें रामचरण जूनियर एनटीआर, आलिया भट्ट, अजय देवगन, श्रिया सरन और ओलिविया मॉरिस मेन लीड में नजर आई थी। इसे 550 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से 1210 करोड़ की कमाई करी थी। और दोस्तों कलेक्शन के हिसाब से ट्रिपल आर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। Number three KGF chapter two. KGF chapter two एक पीरियड एक्शन ड्रामा फिल्म थी जिसे 14 अप्रैल 2022 को रिलीज किया गया था। इसमें हमें रॉकिंग स्टार यश, संजय दत्त, श्रीनिधि शेट्टी, रवीना टंडन और प्रकाश राज मेन लीड में नजर आए थे। इसे 100 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से 1250 करोड़ की कमाई करी थी। और दोस्तों कलेक्शन के हिसाब से केजीएफ चैप्टर 2 एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। Number two Baahubali the conclusion. Baahubali the conclusion एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी जिसे 28 अप्रैल 2017 को रिलीज किया गया था। इसमें हमें प्रभास, अनुष्का शेट्टी, राणा दुर्गावती, तमन्ना भाटिया और राम्या कृष्णा मेन लीड में नजर आई थी। इसे 250 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से 1810 करोड़ की कमाई करी थी। और दोस्तों कलेक्शन के हिसाब से ये एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। नंबर वन दंगल। दंगल एक बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा फिल्म थी जिसे 23 दिसंबर 2016 को रिलीज किया गया था। इसमें हमें आमिर खान, फातिमा सना शेख, जायरा वसीम और सानिया मल्होत्रा मेन लीड में नजर आई थी। इसे 70 करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने दुनिया भर से 2024 करोड़ की धुआंधार कमाई करी थी। और दोस्तों कलेक्शन के हिसाब से ये एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। तो दोस्तों ये था आप लोगों के लिए एक स्पेशल वीडियो जिसमें मैंने आपको भारत की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली 25 फिल्मों के बारे में बताया। इसमें से आपकी फेवरेट फिल्म कौन सी है कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताओ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।